Write numbers across and down, यानी नंबर्स को Across का मतलब होता है बाएं जानिब से दाएं जानिब और डाउन का मतलब यानी ऊपर से नीचे की जानिब। तो हमने नंबर्स को Across और डाउन लिखना है। कहाँ लिखना है? इन खाली सफेद खानों के अंदर। इस तरफ ये नंबर्स दिए गए हैं। हर नंबर के सामने, हर नंबर वर्ड के सामने एक डिजिट लिखा हुआ है। जैसे कि पहला नंबर वर्ड है 19 और इसके सामने लिखा है 4। इसका मतलब है इसे स्क्वायर नंबर 4 से शुरू करना है, यानी यहाँ से हम लिखना शुरू करेंगे और इसे डाउन लिखेंगे या Across. इस बात का पता इस तरह चलता है कि ये नंबर Across वाले कॉलम में लिखा हुआ है। तो इसका मतलब है Across के कॉलम में यहाँ जितने भी नंबर लिखे हैं उन्हें उनके सामने दिए हुए डिजिट वाले बॉक्स में शुरू करते हुए बाएं से दाएं जानिब को लिखना है। इसी तरह से ये डाउन वाले कॉलम में जितने भी नंबर्स दिए गए हैं, हर नंबर के सामने जो डिजिट लिखा है उस डिजिट वाले बॉक्स से शुरू करते हुए हमें इन नंबर्स को ऊपर से नीचे की जानिब लिखना है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला नंबर है 19 और इसे कहाँ से शुरू करना है? बॉक्स नंबर 4 से। और इसे कैसे लिखेंगे? Across, यानी बाएं से दाएं जानिब। तो अब इस तरफ हमें ढूंढना है एक सफेद बॉक्स जिसमें लिखा हो नंबर 4। ये रहा नंबर 4 वाला बॉक्स। तो अब यहाँ से हम लिखना शुरू करेंगे नंबर 19। Across का मतलब है बाएं से दाएं जानिब, यानी इस पहले सफेद बॉक्स में लिखेंगे एन और स्पेलिंग को मुकम्मल करते जाना है। एन के बाद क्या है? आई, इसके बाद फिर एन, ई, फिर T, N I N E 9 और इसके साथ जोड़कर लिखना है teen, T double E N, ये बन गया टीन और ये हो गया 19। नंबर 19 को डिजिट फॉर्म में कैसे लिखते हैं? 1 और 9 बनता है 19। ये 20 से पहले आता है। तो इस तरह हमने नंबर 19 को Across में लिखा है।
चलिए इसी कॉलम में अब दूसरा नंबर देखते हैं। ये लिखा है फोर्टीन, फोर्टीन यानी वन फोर फोर्टीन। अब फोर्टीन को नंबर वर्ड की फॉर्म में हमने लिखना है बाएं से दाएं जानिब बॉक्स नंबर फाइव से शुरू करते हुए। बॉक्स नंबर फाइव कहाँ है? ये रहा बॉक्स नंबर फाइव। तो सबसे पहले लिखेंगे एफ, इसके बाद O U R T double E N fourteen, one four fourteen. चलिए अगला नंबर वर्ड देखते हैं। ये है ट्वेंटी, टू जीरो ट्वेंटी। इसे कौन से बॉक्स से शुरू करना है? बॉक्स नंबर सेवन से। बॉक्स नंबर सेवन को ढूंढते हैं। ये रहा बॉक्स सेवन और इसे Across में लिखना है, यानी बाएं से दाएं जानिब T W E N T Y twenty. अगला नंबर वर्ड है इलेवन, वन और वन इलेवन। और इलेवन को किस बॉक्स से शुरू करना है? बॉक्स नंबर एट से। ये रहा बॉक्स नंबर एट और इसे भी Across लिखना है, बाएं से दाएं जानिब। E L E V E N eleven. और Across वाले कॉलम में आखिरी नंबर वर्ड है एटीन। इसके सामने लिखा है डिजिट नाइन, यानी इसे बॉक्स नंबर नाइन से शुरू करना है। ये रहा बॉक्स नंबर नाइन, इसमें लिखेंगे बाएं से दाएं जानिब eighteen. E I G H T double E N eighteen. और डिजिट में कैसे लिखते हैं? वन एट एटीन एटीन। अब चलते हैं दूसरे कॉलम की जानिब। इसमें लिखे गए तमाम नंबर वर्ड्स को उनके सामने दिए हुए डिजिट वाले बॉक्स से शुरू करते हुए ऊपर से नीचे की जानिब लिखना है। पहला नंबर वर्ड है सिक्सटीन। अब हमने कौन से डिजिट वाला बॉक्स ढूंढना है जिसमें नंबर वन लिखा हो। ये रहा नंबर वन वाला बॉक्स।
और यहाँ क्या लिखेंगे? सिक्सटीन। और इसे कैसे लिखेंगे? डाउन, ऊपर से नीचे की जानिब। पहला डिजिट है, पहला न, इसका लेटर है एस, इसके बाद है आई जो कि पहले से ही लिखा हुआ है, इसके बाद आएगा एक्स, टी पहले से ही मौजूद है, और अब है डबल ई, एक ई लिख दिया, दूसरा ई पहले से लिखा है, और अब आखिर में है एन, तो ये बन गया सिक्सटीन। वन सिक्स बनता है सिक्सटीन। अगला नंबर वर्ड है सेवनटीन। वन सेवन सेवनटीन। इसे कौन से बॉक्स से शुरू करना है? बॉक्स नंबर टू से। ये रहा बॉक्स नंबर टू। सबसे पहले है एस, इसके बाद ई, फिर वी, ई, एन, सेवन और फिर है टी, डबल ई, एन, सेवनटीन। कुछ लेटर्स पहले से ही मौजूद थे तो हमें लिखने में आसानी हुई। ये बन गया सेवनटीन। अगला नंबर वर्ड है फिफ्टीन। इसके सामने कौन सा डिजिट लिखा है? थ्री। तो हमने बॉक्स नंबर थ्री ढूंढना है। ये रहा बॉक्स नंबर थ्री। शुरू करते हैं एफ आई एफ, अब क्या है? टी, इसके बाद डबल ई एन बन गया फिफ्टीन, ऊपर से नीचे यानी डाउन। अगला वर्ड, नंबर वर्ड देखने से पहले यहाँ लिखते हैं डिजिट फॉर्म में फिफ्टीन यानी वन फाइव फिफ्टीन। अगला नंबर वर्ड है थर्टीन, वन थ्री थर्टीन। इसके सामने लिखा है डिजिट सिक्स, तो अब हमने डिजिट सिक्स वाला बॉक्स तलाश करना है। ये रहा डिजिट सिक्स, यहाँ से लिखना शुरू करेंगे। कैसे? डाउन। पहले है टी, फिर एच, इसके बाद आई, फिर आर, टी, डबल ई और एन पहले से ही मौजूद है। ये बन गया थर्टीन। अब है आखिरी नंबर वर्ड, ये क्या है? ट्वेल्व। वन टू बनता है ट्वेल्व। इसके सामने लिखा है डिजिट सेवन, तो इसे डिजिट सेवन वाले बॉक्स से शुरू करना है और यही बॉक्स हमारे पास यहाँ पे है मौजूद। तो मुकम्मल करते हैं। टी पहले से ही लिखा है, इसके बाद है डब्ल्यू फिर ई, एल पहले से ही मौजूद है, फिर लिखना है वी और ई भी पहले से ही लिखा हुआ है, तो ये बन गया ट्वेल्व। इस तरह से हमारे तमाम नंबर वर्ड्स Across और Down वाले इस पजल में बिल्कुल फिट आ गए हैं। तो ये था नंबर्स को Across और Down लिखने का तरीका। अब आप इस वीडियो को रिप्ले कीजिए और इसके साथ-साथ लिखने की कोशिश जारी रखिए।